Welcome to my channel. कैसे हो आप सब? I hope आप सब अच्छे से होंगे, सारे अच्छे से होंगे। आपने जो मेरे जो पिछले लेक्चर्स हैं वो आपने अच्छे से सुने होंगे, अच्छे से समझे होंगे। तो आज उन्हीं लेक्चर्स के बेसिस पे आज हम एमसीक्यूज़ करेंगे। तो ये लेक्चर थोड़ा सा बड़ा हुआ क्योंकि एमसीक्यूज़ इसके हैं बहुत सारे। तो आज का जो लेक्चर है एमसीक्यूज़ में होने वाला है। Compass Survey के सारे एमसीक्यूज़ है। ये सारे एमसीक्यूज़ जो होंगे ये सारे किसी न किसी एग्ज़ाम में आए हैं। ऐसा कोई एग्ज़ाम, ऐसा कोई मतलब एमसीक्यू नहीं है जो एग्ज़ाम में नहीं आया, ये सारे के सारे एमसीक्यूज़ एग्ज़ाम में आए हैं। तो चलिए आज का ये एमसीक्यू सेशन शुरू करते हैं। तो चलिए शुरू करते हैं। आज का पहला क्वेश्चन क्या है? पहला क्वेश्चन कहता है एन एजिमथ इज़ ए, एजिमथ क्या है? ये ट्रू बेरिंग है, मैग्नेटिक बेरिंग है, आर्बिट्री है, या फिर नन ऑफ the above है। जैसे आपने, आपने पढ़ा होगा थ्योरी में एजिमथ किसे कहते हैं। तो एजिमथ कोई गेस करना चाहेगा तो आप कमेंट बॉक्स में लिख सकते हो अभी। तो एजिमथ कहते हैं ट्रू बेरिंग को। एजिमथ हो गया ट्रू बेरिंग। ट्रू बेरिंग वो बेरिंग होती है जो हम एक हॉरिजॉन्टल नॉर्थ, ट्रू नॉर्थ में लेते हैं, उसे कहते हैं एजिमथ। मैग्नेटिक बेरिंग वो होती है जो मैग्नेटिक नॉर्थ से क्लॉकवाइज डायरेक्शन में हम लेते हैं, ट्रू बेरिंग एजिमथ होती है। तो एजिमथ चेंज नहीं होता है, मैग्नेटिक बेरिंग चेंज होती रहती है, ये इनमें से फ़र्क है। ये हम डिटरमाइन करते हैं azimuth true bearing astronomical observation से, और ये हम करते हैं होल सर्कल बेरिंग या प्रिज्मेटिक कंपास से, या सर्वेयर कंपास भी बोल सकते हैं उसको, क्वाड्रेंटल इसको बोलते हैं, प्रिज्मेटिक, ये सर्वेयर कंपास भी बोलते हैं उसको। तो ये तो हो गया पहला क्वेश्चन। <clears throat> दूसरा क्वेश्चन की चल, चलते हैं हम। दूसरा क्वेश्चन है the magnetic bearing of line A B is 132 degree 45 minutes. If the magnetic declination is 10 degree 20, 10 degree 20 minutes west, the true bearing of the line is, is. ये मैंने आपको क्वेश्चन पढ़ाया था, मैंने आपको इसमें न्यूमेरिकल कराए थे, तो I hope आपको इसमें कोई प्रॉब्लम नहीं होगी करने में। तो ये हम क्वेश्चन करेंगे, ऐसे क्वेश्चन करने की कोशिश करूँगा मैं यहाँ पे। ये जिनको आता है वो खुद से कर सकते हैं, जिनको नहीं पता है कैसे करना है वो उनको मैं करके दिखाता हूँ। ट्रू बेरिंग हम कैसे निकालेंगे यहाँ पे? ट्रू बेरिंग, ट्रू बेरिंग आपको पता है कैसे निकालते हैं, हम डायरेक्टली करेंगे। अब ज़्यादा मैं अगर ज़्यादा करने जाऊँगा तो जो हमारा लेक्चर है ये बहुत बड़ा बन जाएगा। डायरेक्टली दिखाऊंगा मैं कैसे निकालते हैं true bearing. True bearing is equal to 132 degree 45 minute, west की तरफ है तो रहेगा माइनस 10 डिग्री 20 मिनट्स। डायरेक्टली करते हैं हम ये 132 में से 10 निक-, निकालेंगे तो 122, 45 में से 20 निकालेंगे तो 25, ये है इसका आंसर। तो कौन सा है? 122 डिग्री 25 मिनट्स ए इसका आंसर रहेगा। ठीक है, तो चलिए अब हम आगे बढ़ते हैं तीसरे क्वेश्चन की तरफ।
तीसरा क्वेश्चन क्या कहता है? कहता है in the prismatic compass the graduation starts from zero marked at the dash end of the needle and run. कहता है प्रिज्मेटिक कंपास में ग्रेजुएशन जो स्टार्ट होती है वो कहाँ पे मार्क की होती है, नॉर्थ या साउथ या कहाँ पे होती है, और वो नीडल किस तरफ रन करती है, क्लॉकवाइज या एंटी क्लॉकवाइज। नॉर्थ साउथ की तरफ मार्क करके होता है और रन किस तरफ करता है, क्लॉकवाइज या एंटी क्लॉकवाइज। तो जैसे जैसे आपको पता होगा कि ये मैग्नेटिक जो ये सॉरी प्रिज्मेटिक कंपास वो कंपास होता है जिसमें होल सर्कल बेयरिंग आती है। तो यहाँ पे ग्रेजुएशन स्टार्ट होती है कहाँ से, साउथ से। साउथ पे ज़ीरो होता है, फिर आगे जाके वेस्ट पे 90, फिर नॉर्थ पे 180, फिर ईस्ट पे जाके 270 आता है। तो टोटल बनता है 360 का सर्कल। ये ऐसे होता है, ऐसे मैं दिखाऊंगा यहाँ पे, यहाँ पे ये नॉर्थ रहेगा, ये साउथ है, ईस्ट और ये वेस्ट। यहाँ पे ज़ीरो, यहाँ पे 90, यहाँ पे 180, यहाँ पे 270। ये होल सर्कल बेयरिंग होता है, इसी को कहते हैं प्रिज्मेटिक कंपास। जो क्वाड्रेंटल बेयरिंग होता है उसको बोलते हैं सर्वेयर कंपास। तो यहाँ पे क्या पूछा गया है, प्रिज्मेटिक कंपास में ग्रेजुएशन कहाँ से स्टार्ट होती है, तो स्टार्ट कहाँ से होती है, साउथ से। तो साउथ फिर जाती कहाँ की तरफ है, साउथ से स्टार्ट होती है, फिर जाती कहाँ की तरफ है, क्लॉकवाइज। कहाँ रन करती है, क्लॉकवाइज रन करती है, है ना। ये क्लॉकवाइज आ रहा है ना ऐसे करके, फिर ऐसे, फिर ऐसे करके यहाँ पर वापस आता है। क्लॉकवाइज तो रन कर रहा है ना, zero ninety eighty two seventy, तो ये क्लॉकवाइज ही रन करता है। चलिए आगे बढ़ते हैं हम चौथे क्वेश्चन की तरफ। <clears throat> चौथा क्वेश्चन क्या है, <clears throat> the if whole circle bearing of a line is W one, कहते हैं अगर होल सर्कल बेयरिंग की जो होल सर्कल बेयरिंग की जो लाइन है, होल सर्कल बेयरिंग लाइन किसी किसी लाइन की होल सर्कल बेयरिंग डब्ल्यू वन है, that of the that of the preceding line is W two, जो आगे की लाइन होगी उसकी डब्ल्यू टू है, and D is the deflection angle to the right to the right, then choose the correct expression. कहता है इनका जो करेक्ट एक्सप्रेशन हमें ढूंढना है। डिफ्लेक्शन एंगल यहाँ पे मैंने आपको बताया था डिफ्लेक्शन एंगल कैसे निकालते हैं, वही यहाँ पे पूछा गया है। डिफ्लेक्शन एंगल डब्ल्यू वन पहले लाइन की बेरिंग, डब्ल्यू टू उसकी आगे की लाइन की बेरिंग, जो इनके एंगल बनते हैं तो उस एंगल को मतलब ये कौन सा एंगल बनेगा यहाँ पे और उनकी एक्सप्रेशन क्या बनेगी यहाँ पे। जैसे मैं आपको दिखाऊंगा, फिगर हम दिखाएंगे यहाँ पे, फिगर यहाँ से हम स्टार्ट करेंगे, फिगर से एक सेकंड, ये यहाँ पे मतलब हम लेते हैं कोई प्लॉट है यहाँ पे, हमने यहाँ से एक लाइन डाली है, ये है हमारा डब्ल्यू वन, सॉरी ये मैंने आपको गलत बता दिया। यहाँ पे हम यहाँ पे प्रीसीडिंग लाइन होता है जो पिछली लाइन है, सॉरी ये हमारी पिछली लाइन हो गई। यहाँ पे मैं डालूंगा डब्ल्यू वन, ये है डब्ल्यू वन हमारा, ये है ना प्रीसीडिंग लाइन, तो ये डब्ल्यू टू हो जाएगा, ये हमारा डब्ल्यू वन है। आपको समझाने के लिए मैं यहाँ पे एक लाइन डालूंगा, डिफ्लेक्शन एंगल इसे इसे कहते हैं deflection angle, deflection angle D, ये होता है डिफ्लेक्शन एंगल। तो कह रहे हैं कि and D is a deflection angle, ये है डिफ्लेक्शन एंगल to the चन चूज राइट एक्सप्रेशन। तो हमें एक राइट एक्सप्रेशन ढूंढना कौन सा सही रहेगा इसमें। तो डिफ्लेक्शन एंगल किसके बराबर होता है, पहले ये तो पता होना चाहिए कि डिफ्लेक्शन एंगल किसके बराबर होता है। ये होता है बराबर W one minus W two, यानी कि इसके माइनस इसके, इस डब्ल्यू इससे माइनस करना है ये, तो वो होता है हमारा डिफ्लेक्शन एंगल। ठीक है, ये है, ये और ये एंगल बराबर है, ये और ये एंगल, ये और ये एंगल बराबर है। तो ये पूरा अगर हम यहाँ से यहाँ तक लेते हैं तो इसमें से हम ये माइनस करेंगे तो डिफ्लेक्शन एंगल आ जाएगा खुद से हमसे, क्योंकि ये आ गया डिफ्लेक्शन एंगल ये है। तो हमारा जो राइट एक्सप्रेशन क्या बनेगा यहाँ पे, W one is equal to W two plus D, क्योंकि डी बराबर है W one minus W two. तो यहाँ पे कौन सा एक्सप्रेशन आएगा इसके लिए, हम डब्ल्यू वन को इस साइड लाएंगे और W two plus W, W two plus D, W two कौन सा एक्सप्रेशन है इसमें, ऑप्शन ए, ये रही, सही रहेगा। ठीक है, I hope आपको समझ आ गया होगा डिफ्लेक्शन एंगल किससे कैसे निकालते हैं। अब चलिए आगे बढ़ते हैं हमारे क्वेश्चन की तरफ, पांचवें क्वेश्चन की तरफ। In surveyor compass the bearing observed are in. Surveyor compass मैंने अभी कहा था, सर्वेयर कंपास किसे कहते हैं, सर्वेयर मैंने अभी कहा था, मैं फिर से नहीं कहूँगा क्योंकि, क्योंकि अभी क्वेश्चन है। सर्वेयर कंपास में बेरिंग किससे कैसे निकालते हैं, किस में निकालते हैं, होल सर्कल बेरिंग में, रिड्यूस्ड बेरिंग में, या बोथ ए एंड बी, या none of these. Whole circle bearing में किस में निकालते हैं, मतलब सर्वेयर कंपास में कैसे निकालते हैं। सर्वेयर कंपास मैंने आपको कहा था कि ये होता है सर्वेयर कंपास, सर्वेयर कंपास जो होता है उसे कहते हैं हम सर्व, सर्वेयर कंपास होता है प्रिज्मेटिक, सॉरी सर्वेयर कंपास होता है क्वाड्रेंटल, बेरिंग। क्वाड्रेंटल बेरिंग में हम निकालते हैं रिड्यूस्ड बेरिंग, तो ये इसका सही आंसर रहेगा। ओके, चलिए बढ़ते हैं आगे सिक्स्थ क्वेश्चन की तरफ। The following bearings are observed while traversing with a compass, which stations are affected by local attraction. यहाँ पे हमें लोकल अट्रैक्शन का क्वेश्चन आया है कि लोकल अट्रैक्शन से कौन सा क्वेश्चन, कौन सा हमारा स्टेशन अफेक्ट हुआ है लोकल अट्रैक्शन। यहाँ पे लोकल अट्रैक्शन निकालना पड़ेगा आपको, क्योंकि ये है क्वेश्चन लोकल अट्रैक्शन का ही है क्वेश्चन। यहाँ पे सीधी ये सिंपल सा क्वेश्चन है, यहाँ पे हमें डायरेक्टली निकालना है डिफरेंस। डिफरेंस हम निकालेंगे ए बी लाइन में फोर बेरिंग और बैक बेरिंग की, बी सी में भी ऐसे ही देखेंगे, सी डी में भी ऐसे ही देखेंगे, डी ए में भी, जिसमें ए वन हंड्रेड एट्टी के बराबर ना हो, is not equal to one eighty, तो वो हमारा लोकल अट्रैक्शन अफेक्ट हुआ है। क्या हुआ है? जो हमारा वन एटी के बराबर, वन एटी डिग्री के बराबर नहीं होगा, वो हमारा लोकल अट्रैक्शन का शिकार हुआ है। तो यहाँ पे पहले हम देखेंगे टू एटी फोर में से वन हंड्रेड फोर निकालेंगे तो ये तो बराबर है वन एटी के बराबर। टू ट्वेंटी सिक्स में से फोर्टी एट निकालेंगे, टू ट्वेंटी सिक्स में से फोर्टी एट निकालेंगे तो ये तो इसके बराबर नहीं आता है। टू नाइन्टी में से वन हंड्रेड फिफ्टी निकालेंगे, ये भी इसके बराबर नहीं आता है। आप समझ रहे हैं, टू ट्वेंटी सिक्स से मैंने मैंने कैलकुलेट किया हुआ था, तो ये तो ये दोनों इसके बराबर नहीं आते हैं। ये दोनों खाली ए बी जो है ये अफेक्ट नहीं हुआ है, तो बाकी अफेक्ट है। तो इसमें से सही आंसर क्या रहेगा हमारा, सी एंड डी, क्योंकि सी सी एंड डी जो इफेक्ट है इसकी वजह से ये भी इफेक्ट हो रहा है, ये भी इफेक्ट हो रहा है, और डी की वजह से ये भी इफेक्ट हो रहा है। ठीक है, तो खाली ये है जो इफेक्ट नहीं हो रहा है, तो आंसर आएगा इसका सी एंड डी, ये है इसका आंसर। आगे बढ़ते हैं क्वेश्चन सेवन की तरफ। क्वेश्चन सेवन बोल रहा है a fore bearing of line is north thirty degree east, the back bearing of line is. Fore bearing अगर लाइन की है, ये क्वाड्रेंटल बेरिंग का हो गया क्वेश्चन यहाँ पे। अगर फोर बेरिंग हमारा है नॉर्थ थर्टी डिग्री ईस्ट की तरफ, तो हमारी बैक बेरिंग क्या होगी? क्या हमारी बैक बेरिंग, मैंने कहा था सीधी सी बात है, यहाँ पे बैक बेरिंग कैसे निकालते हैं हम क्वाड्रेंटल बेरिंग में, हम बैक बेरिंग में ये ऐसी रहेगा, इसकी जो बेरिंग है थर्टी डिग्री ये ऐसी रहेगी, खाली इसके कोऑर्डिनेट्स जो है नॉर्थ और ईस्ट में, ये नॉर्थ के बदले यहाँ पे साउथ आ जाएगा, ईस्ट के बदले यहाँ पे वेस्ट आ जाएगा। क्वाड्रेंटल बेरिंग में खाली इतना ही चेंज होता है, खाली क्वाड्रेंट्स चेंज होते हैं, डिग्रीज जो है इसकी बेरिंग जो है वो सेम रहेगा, खाली इसके क्वाड्रेंट्स चेंज हो जाते हैं, अपोजिट, कंप्लीटली अपोजिट। अगर कहीं पे आपने लिखा होगा आ, मैं जैसे साउथ 168 ईस्ट होगा तो उसका आएगा West south sorry north 168 west, ये इसका बैक बेरिंग रहेगा। बाकी चेंज करने की ये बस इतना ही है, बहुत इजी है ये। चलिए आगे बढ़ते हैं क्वेश्चन 8 की तरफ। If magnetic bearing of a sun at a place at noon in south hemisphere is 168 degree, the magnetic declination at that place is. कह रहा है क्वेश्चन यहाँ पे मैग्नेटिक बेरिंग सन की नून में साउदर्न हेमिस्फीयर में 168 डिग्री, तो मैग्नेटिक, मैग्नेटिक डिक्लिनेशन कितना होगा उस जगह। साउदर्न हेमिस्फीयर पहले हमें समझना है, साउदर्न हेमिस्फीयर में 168 दिखा रहा है। तो ट्रू बेरिंग नॉर्थ जो होती है, ट्रू बेरिंग तो ऑलरेडी 180 के बराबर होती है, ट्रू बेरिंग 180 है ना हमारा, ठीक है। तो मैग्नेटिक डिक्लिनेशन किसके बराबर होता है? मैग्नेटिक डिक्लिनेशन होता है बराबर true bearing minus declination, magnetic bearing sorry magnetic true bearing minus magnetic true bearing कितनी है यहाँ पे 180 डिग्रीज माइनस जो वहाँ से मैग्नेटिक बेरिंग आई 167, तो कितना आएगा 13 डिग्रीज। अब ईस्ट है कि वेस्ट है ये पता करना है कि ईस्ट है कि वेस्ट है। जब हमें डिक्लिनेशन पॉजिटिव दिखे, ये मैंने आपको लास्ट टाइम क्वेश्चन करते हुए समझाया था कि जब पॉजिटिव में होगा तो ईस्ट वार्ड होता है। जैसे हमें पहले अभी क्वेश्चन किया था, जब माइनस में था तो हमने वेस्ट की, वेस्ट ही जब किया आया था तो हमने माइनस किया था। यहाँ पे ये पॉजिटिव है, that means ये ईस्ट में जाएगा, ईस्ट वार्ड, तो 30 डिग्री ईस्ट इसका आंसर रहेगा यहाँ पे। <clears throat> आगे बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर 9 की तरफ है। क्वेश्चन नंबर 9 कहता है if the end points of a line are free from local attraction the difference between the fore bearing and back bearing of the line should be. Simple सा बहुत ही इजी क्वेश्चन है। यहाँ पे कह रहा है कि अगर फ्री जो एंड पॉइंट्स ऑफ लाइन है उनकी डिफरेंस अगर वो फ्री फ्रॉम लोकल अट्रैक्शन है तो उनकी बैक बेरिंग और फोर बेरिंग में डिफरेंस कितना होगा। सिंपल सी बात है 180 होगा ना, डिफरेंस तो 180 होगा ना, तो ये इसका आंसर रहेगा 180, इसका आंसर ये रहेगा 180। ठीक है, ये बहुत इजी क्वेश्चन था। चलिए आगे बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर 10 की तरफ। The fore bearing of a line is, fore bearing of line C D is 324 degree 45 minutes. The back bearing of line है, बहुत ही मतलब मैं कह रहा हूँ ये आप आंख बंद करके क्वेश्चन कर सकते हैं। 324 में से क्या माइनस करना है आपको आ जाएगा ये, मैंने आपको दिखाया था लास्ट टाइम भी क्वेश्चन में कि अगर हम फोर बेरिंग हमारे पास है कि पहला क्वेश्चन हमारा पहला टॉपिक यही था कि फोर बेरिंग से हम बैक बेरिंग कैसे निकालते हैं, फोर बेरिंग से बैक बेरिंग कैसे निकालते हैं। बैक बेरिंग बराबर होती है fore bearing plus minus वन एटी, यही तो होता है ना, प्लस माइनस वन एटी। अब अगर माइनस प्लस कब लगेगा, जब अगर फोर बेरिंग बड़ी होगी तो माइनस लगेगा, अगर ज़्यादा कम होगी तो प्लस होगा। तो यहाँ पे क्या है, three twenty four degree twenty forty five minutes में से माइनस करना है वन एटी, तो आंसर आ जाएगा यहाँ पे one forty four degree forty five minutes. One forty four कौन सा है, ऑप्शन ए आंसर। तो हो गया ठीक। तो चलिए आगे बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर इलेवन की तरफ। क्वेश्चन नंबर इलेवन कहता है compute the angle between the line A B and A C if their respective bearing is 52 degree 30 minutes and 328 degree 45 minutes. तो यहाँ पे हमें एंगल निकालना है। मैंने आपको एंगल दिखाया भी था और आपको अच्छी तरह समझाया भी था। एंगल सी ए बी निकालना है ना हमें, angle C A B, angle C A B हमें निकालना है, ठीक है। <clears throat> एंगल कैसे निकालते हैं हमें, मैं आपको यहाँ पे डायग्राम पे आपको ये समझाने की कोशिश करूँगा। ए ये हो गया बी, ये हो गया सी। ए बी हमें पता है, ए बी कितना है, यहाँ से लेना है हमें ए बी, ये है 52 degrees 45 minutes. A C भी हमें यहाँ से लेना पड़ेगा ऐसे करके, ये है 328 डिग्रीज 45 मिनट्स। तो एंगल ढूंढना है हमें सी ए बी, सी ए बी ये वाला एंगल हमें ढूंढना है, सी ए बी है ना। जैसे कि आपको अब डायग्राम से बहुत इजी हो चुका होगा डायग्राम से। पहले हमें क्या करना है डायग्राम से, ये हमें एंगल सी ए बी निकालना है। क्या है, एंगल सी ए बी निकालना है। कैसे निकालेंगे, 360 डिग्रीज माइनस करेंगे हम 328 डिग्रीज को, 360 माइनस है 328 माइनस करेंगे, ठीक है, आया समझ। 320 डिग्री 45 मिनट्स या माइनस प्लस करेंगे हम उसमें 52 डिग्रीज 45 मिनट्स, इससे हमारा आ जाएगा आंसर 83 डिग्रीज 45 मिनट्स। ये हमारा आंसर है। डायग्राम से मैंने इसलिए दिखाया क्योंकि आपको बहुत इजी हो गया समझने के लिए। यहाँ पे ये हो गया हमारा 83, 83 डिग्री, डिग्रीज 45 मिनट्स, ठीक है। तो चलिए आगे बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर 12 की तरफ। क्वेश्चन 12 कह रहा है the whole circle bearing of a line is 287 degrees 45 sorry 15 minutes, the reduced bearing. मैंने आपको ये क्वेश्चन भी बहुत अच्छे से समझाया था कि होल सर्कल बेयरिंग से हम रिड्यूस्ड बेयरिंग कैसे निकालते हैं, होल सर्कल बेयरिंग से हम रिड्यूस्ड बेयरिंग कैसे, मैंने आपको दिखाया है होल सर्कल बेयरिंग से रिड्यूस्ड बेयरिंग कैसे निकालते हैं। रिड्यूस्ड बेयरिंग किसके बराबर होता है, रिड्यूस्ड बेयरिंग होता है बराबर कन्वर्जन करना है ना हमें, हमें सिर्फ कन्वर्जन करना है। पहले हमें ये देखना पड़ेगा कि हो ये 287, मैं यहाँ पे दिखाऊंगा आपको 287 किस में आता है, क्वाड्रेंट ही तो पता करना है ना हमें, 287 किस में आता है। तो ये तो हो गया यहाँ तक 90, ये हो गया 180, ये हो गया 270, 270 से आगे है ना ये 287 में आता है, तो ये इसमें आएगा। ये हो गया इसका टू, टू एटी सेवन, यहाँ से 287 डिग्री 15 मिनट्स। किस क्वाड्रेंट में आता है? फोर्थ क्वाड्रेंट में आता है। फोर्थ क्वाड्रेंट कौन सा होता है? नॉर्थ वेस्ट वाला। तो रिड्यूस्ड बेयरिंग जो होगी इसकी सीधी सी बात है, हम पहले माइनस करेंगे इसको थ्री, रिड्यूस्ड बेयरिंग के लिए इसको 360 डिग्री से 287 डिग्रीज 15 मिनट्स को माइनस करेंगे, तो वहाँ से जो आएगा आंसर 360 में से 287 माइनस करेंगे तो वहाँ से आएगा 72 डिग्रीज 14 5 मिनट्स। अब इसका क्वाड्रेंट डालना है, वो आएगा नॉर्थ वेस्ट। इजी है कि नहीं? आप सच्ची बताइएगा, आपको समझ आ रहा है कि मतलब मैं खाली ऐसे ही बोल रहा हूँ यहाँ से? समझ ना आए तो आप प्लीज़ कमेंट बॉक्स में मुझे लिखिएगा कि हमें समझ ना आए, मैं आपको उस पर दूसरा लेक्चर बनाने की कोशिश करूँगा और आपको अच्छे से ज़्यादा समझाने की कोशिश, क्योंकि ये इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। उनकी कल के एग्जाम में भी ये आए थे, कल का जो जेई का पेपर गया था, लास्ट टाइम भी उनके जेई के पेपर गए थे ssb के, उसमें भी ये क्वेश्चंस कहीं ना कहीं आए हुए हैं। तो ऐसे ना ही समझिएगा कि ये समझ नहीं आए तो हम ये ऐसे लेके चलते हैं, नहीं समझ आएगा तो चलेगा, तो नहीं चलेगा ऐसा। <clears throat> चलिए आगे बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर 13 की तरफ। क्वेश्चन 13 कहता है the angle between the true meridian and magnetic meridian at time of observation is known as. कह रहा है क्वेश्चन, जो हमारा ट्रू मेरिडियन होता है, ट्रू मेरिडियन मैंने अभी बोला आपको जो चेंज नहीं होता है, ट्रू मेरिडियन हमारा हमेशा नॉर्थ होता है, यानी कि ट्रू नॉर्थ की बात कर रहे हैं यहाँ पे, ट्रू नॉर्थ की बात कर रहे हैं यहाँ पे, मैं दिखाऊंगा यहाँ पे ट्रू नॉर्थ की बात कर रहे हैं यहाँ पे, ये हमारा ट्रू मेरिडियन है, ट्रू मेरिडियन नॉर्थ। और मैग्नेटिक मेरिडियन चाहे इस साइड गया हो चाहे इस साइड गया हो, दोनों में से कहीं से किसी ना किसी तरफ जाएगा ना, या तो वेस्ट की तरफ जाएगा या तो ईस्ट की तरफ जाएगा मैग्नेटिक डिक्लिनेशन। तो कह रहा है जो इनमें से जो ऑब्जर्वेशन आती है ट्रू मेरिडियन और मैग्नेटिक मेरिडियन में से, उसे हम क्या कहते हैं? उसे हम कहते हैं मैग्नेटिक डिक्लिनेशन। मैंने आपको समझाया है, हमने क्वेश्चन किए हैं, उसे हम कहते हैं मैग्नेटिक डिक्लिनेशन। ये डिक्लिनेशन है ना, डिक्लिनेशन गया है ना, ईस्ट की तरफ गया हो या वेस्ट की तरफ गया हो, उसे हम मैग्नेटिक डिक्लिनेशन कहते हैं। चलिए आगे बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर 14 की तरफ। क्वेश्चन नंबर 14 कह रहा है the four bearings of a line A B and A C are 40 degree and 120 degree respectively. The included angle between A B and B C is. हम फिर से करेंगे ये, मतलब, अ, डायग्राम से ही करना चाहेंगे क्योंकि उससे बहुत इजी होता है आपको समझने में। फोर बेयरिंग ऑफ पहले ए बी दिखाएंगे हम, यहाँ से मैं स्टार्ट करूँगा इसको। ए बी है ये, ए ये इसका बी है, यहाँ पे हमें बी सी लेना है आगे, ठीक है। बी सी सी यहाँ पे। ए बी का कितना है, A B R fore bearing of A B is forty, ये फोर्टी डिग्री यहाँ पे, और यहाँ से इसको वन हंड्रेड ट्वेंटी डिग्री है ना, ये वन हंड्रेड ट्वेंटी डिग्रीज, ठीक है। ये हमारे क्वेश्चन में दिया गया है। अब कह रहा है इनका इंक्लूडेड एंगल, इंक्लूडेड एंगल कौन सा होता है, ये है इंक्लूडेड एंगल, क्या है, ये है इंक्लूडेड एंगल। तो इंक्लूडेड एंगल से हमें, हमें इनका included angle A B C निकालना है। एंगल सॉरी हाँ सी ए सी बी ए या A B C what ever जो सी बी ए लिखेंगे हम या ए बी सी लिखेंगे, ए बी सी निकालना है हमें। तो कैसे निकलेगा वो ए बी सी, बहुत ही सिंपल है। यहाँ पे वन हंड्रेड, ये, ये कितना है यहाँ पे, ये थ्री सिक्सटी मत है यहाँ पे इस टाइम, ये है, ये है वन एटी। वन एटी में से हम निकालेंगे, माइनस करेंगे वन ट्वेंटी डिग्रीज, ठीक है। निकाल दिया वन ट्वेंटी। वन ट्वेंटी डिग्री निकालने के बाद हम इसमें ये फोर्टी जो है ऐड करेंगे तो हमारा इंक्लूडेड एंगल आ जाएगा हंड्रेड डिग्रीज। ये वाला है हंड्रेड। आपको डायग्राम से मैं इसलिए दिखा रहा हूँ क्योंकि आपको वैसे समझ नहीं आता। अगर मैं आपको बोलता डायरेक्टली वन एटी से हम वन ट्वेंटी माइनस करेंगे, फिर वन, फिर फोर्टी इसमें ऐड करेंगे, तो इसमें आपको सीधे समझ आएगी हमें ये एंगल निकालने के लिए किस किस चीज़ को घटाना है और किस चीज़ को बढ़ाना है। इसमें सीधी सी बात है, वन एटी में से ये हो गया वन एटी हमारा, इसमें से हमने ये इतना सारा, इतना सारा, ये इतना सारा वन ये माइनस कर दिया, फिर इसमें ये ऐड कर दिया, तो इसमें से हमें ये खुद से ही आ जाता है। आई होप आपको समझ आ गया होगा। आगे बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर फिफ्टीन की तरफ। क्वेश्चन फिफ्टीन कहता है in a quadrantal bearing system a whole circle bearing of two ninety three degree thirty minutes can be expressed as. Quadrantal bearing में कह रहा है ये होल सर्कल बेयरिंग दी गई है, ये whole circle, whole circle bearing है two ninety three degrees thirty minutes. पहले हमें इसका क्वाड्रेंट पता करना पड़ेगा। टू नाइन्टी थ्री किस में आएगा, ये सीधी सी बात है टू सेवेंटी से ऊपर है, टू नाइन्टी थ्री, ये हो गया हमारा two ninety three, two ninety three degree thirty minutes. ये नॉर्थ है, ये ईस्ट है, ये आपको पता ही है, अब मैं लिखता हूँ फिर भी साउथ, ये नॉर्थ वेस्ट में आता है, सीधी सी बात है। तो इसमें से हम डायरेक्टली निकालेंगे थ्री सिक्सटी में से माइनस करेंगे, ये क्वाड्रेंटल बेयरिंग के लिए हमें निकालना है थ्री सिक्सटी डिग्री में से माइनस करेंगे two ninety three degree thirty minutes, आएगा कितना, सिक्सटी सिक्स डिग्री थर्टी मिनट्स। कहाँ पे है, नॉर्थ वेस्ट में है। कोई ऑप्शन ऐसा? ऑप्शन सी, ठीक है, हो गया ये। चलिए आगे बढ़ते हैं हम।
क्वेश्चन 15 की, क्वेश्चन 16 की तरफ, what is the magnetic bearing of as of the sun at noon? When the, sorry, कह रहा है कि when the magnetic bearing of sun at noon is 185 degrees 20 minutes, the magnetic declination will be. कह रहा है अगर मैग्नेटिक बेयरिंग सन की है 185 तो मैग्नेटिक डिक्लिनेशन कितना है? ट्रू मेरे ट्रू बेयरिंग हमें पता है 180 है, है कि नहीं? ट्रू बेयरिंग तो पता ही है। मैग्नेटिक डिक्लिनेशन कैसे निकालते हैं? मैग्नेटिक डिक्लिनेशन निकालते हैं हम, मैग्नेटिक, मैग्नेटिक डिक्लिनेशन हम निकालते हैं true meridian minus magnetic bearing. True meridian 180 है, यहाँ से ये है, सॉरी यहाँ पे माइनस आएगा इसको, माइनस, हाँ माइनस 185 डिग्री 20 मिनट्स, तो इसमें आएगा हमें माइनस फाइव डिग्री ट्वेंटी मिनट्स। इस टाइम आप मुझे बोलेंगे कि ये माइनस जो है इससे हम कौन सा डायरेक्शन यूज़ करेंगे माइनस से, क्योंकि मैंने अभी आपको प्लस का बताया है, माइनस का आप मुझे कमेंट करके नीचे बताएंगे माइनस, तभी मैं समझूंगा कि आपको समझ आया है, ठीक है। ये क्वेश्चन आपके लिए कि माइनस से हमें कौन सा डायरेक्शन यहाँ पे साउथ है, ईस्ट है, वेस्ट है या नॉर्थ है, कौन सा डायरेक्शन हमें देना है, ये आपके ऊपर क्वेश्चन है अभी, ठीक है। तो चलिए आगे बढ़ते हैं। 17 क्वेश्चन है, if whole circle bearing of line is 210 degrees it is value in quadrantal. फिर से होल सर्कल बेयरिंग को करना है कन्वर्ट, फिर से होल सर्कल बेयरिंग को करना है कन्वर्ट किसमें, क्वाड्रेंटल में। ड्रॉ करेंगे इमेज, 210 नॉर्थ साउथ ईस्ट और वेस्ट। 210 किसमें आएगा, 180, 90 है, 180 है, इसमें आएगा, तो ये इसमें है साउथ वेस्ट में, पहले ही बोलते हैं साउथ वेस्ट है इसका आंसर, तो ये इसमें आएगा 210, यहाँ तक आएगा 210। तो थर्ड क्वाड्रेंट में जब होता है तब क्या करते हैं हम, थर्ड क्वाड्रेंट में, थर्ड क्वाड्रेंट में हम करते हैं बेयरिंग माइनस 180। क्या करते हैं, बेयरिंग माइनस 180, यानी कि 210 से हम माइनस करेंगे 180 डिग्रीज, 80 फिर हो गया 90 एंड 200, ये 30 डिग्री, और ये साउथ वेस्ट में आएगा, और ये है इसका आंसर, ठीक है। क्वेश्चन नंबर 17 भी हो गया। क्वेश्चन नंबर 18 की तरफ चलते हैं अब। क्वेश्चन 18 कहता है the magnetic declination, the magnetic decline, यहाँ पे थोड़ा मैं छोटा करता हूँ इसको क्योंकि हाँ, the magnetic declination is the difference between, magnetic declination difference किसके बीच में होता है?
ऑप्शन ए दिया गया है true meridian and false meridian, option B दिया गया है false meridian and true meridian, option C है true meridian and magnetic meridian and magnetic meridian and false meridian. तो और मैंने आपको बोला है मैग्नेटिक डिक्लिनेशन बराबर किसके बराबर होता है, वो होता है true meridian and magnetic meridian के बीच में। तो ऑप्शन सी इसका आंसर आएगा यहाँ पे, ऑप्शन सी। ठीक है, नाइनटीन्थ क्वेश्चन यहाँ पे हम करेंगे। कह रहे हैं कि if the fore bearing of a line is observed to be A B 12 degrees 24 minute, the back bearing of line is to be. Back bearing फिर से निकालने, बहुत ईजी क्वेश्चन रहेगा। बैक बेरिंग कैसे, बैक बेरिंग कैसे निकालते हैं हम? बैक बेरिंग हम निकालते हैं, यहाँ पे हमें बैक बेरिंग निकालनी है, तो वो होता है fore bearing plus minus one eighty. अगर कम हो तो माइनस प्लस, अगर ज़्यादा हो तो यहाँ पे डायरेक्टली हम 12 डिग्री 24 मिनट्स को प्लस करेंगे 180 से, तो वो हमारा आ जाएगा बैक बेरिंग इसका 192 डिग्रीज 24 मिनट्स। कौन सा है? डी आंसर। आगे चलते हैं क्वेश्चन नंबर 20 की तरफ। क्वेश्चन 20 है the direction of the line relative to a given meridian is known as. कह रहा है question the direction of a line relative to a given meridian, relative to a given meridian उसे क्या कहते हैं? गिवन मेरिडियन की तरफ जो रिलेटिव में डायरेक्शन दी गई होती है उसे हम क्या कहते हैं? उसे हम क्या एंगल ऑफ लाइन कहते हैं, या डायरेक्शन कहते हैं, या बेरिंग ऑफ लाइन कहते हैं, या रिलेटिव मेरिडियन कहते हैं? कुछ लोग लिखेंगे कि रिलेटिव मेरिडियन कहते हैं, ये गलत है ऑप्शन। रिलेटिव मेरिडियन ऐसा कुछ नहीं होता है। रिलेटिव मेरिडियन वो होती है बेरिंग हमारी, क्या होती है बेरिंग हमारी, जो डायरेक्शन रिलेटिव डायरेक्शन में हम रिलेटिव लाइन में जो मेरिडियन दिया गया होता हो, डायरेक्शन दी गई होती है, उसे हम मैग्नेटिक बेरिंग कहते हैं, उसे हम बेरिंग कहते हैं। आई होप आपको ये समझ आ गया होगा। आज हम इसके 20 क्वेश्चन करेंगे, बाकी 20 क्वेश्चन हम नेक्स्ट वीडियो में करने की कोशिश करेंगे। आई होप आपको ये, ये थोड़ा लेक्चर ज़्यादा बड़ा हो जाता है, फिर बोरिंग सा भी हो जाता है, इसलिए मैंने आज कोशिश की है आज हम इसमें 20 क्वेश्चन करेंगे। 20 क्वेश्चन मैं आपको नेक्स्ट वीडियो में दिखाऊंगा। चलिए आज के लिए इतना ही, थैंक यू।